प्रश्चिन की घर के अंदर आप बहू बनके रह रही हैं रसोई में खाना बना रहा है नहीं अभी तक मैं मम्मी बना प्रश्चिन की माता जी यहां पर है आपकी बहू तो आ गई है अब आप खाने क्यों बना रहे हो करें खाने का यहां पर करते हैं उसके अलावा यहां पर उनका कहना है कि वो अब अपने परिवार के लिए क्योंकि आप उनका परिवार हो गया है और आज पास यहां पर दिलोगों की भीड है यहां पर हम डेटेजंगे यहां पर दिकिए बाहर के लोगों से में बात कर ना चाहूंगह और को की यह सचिन का पूरा घर था सचिन का घर दिखाया हमने यहां पर लोग आप कौन है सचिन के बावा aya दाजी नहीं बहू आई यह पाकिस्तान से हां हुशी है आप सोचा था यहां से बहुँ आ जाएगी नहीं शोचो नहीं शोचो तो बड़े बुड़ें पर बात करने हैं यह बताइए कि अब आप लोगों के घर में सोगा से शाम बहुंके जिदार के लिए आरॉसी परॉसी दूर दरास से लोग आ रहे हैं तो क्या कहेंगे खुशी है आप लोगों से आया और वहां से पकिसान से लेकर आए सहजों कोई रोकल कोई मलाल नहीं हमारी नहीं हमारी वरे ब्स्ती आ нес साहरे और आरोसपरोस के गाऊन हमारे साथ सबी धन्यवदाद देते के जा रहेैं सभी अच्छा कर रहे हैं किसी संगठ हन्हाओं नहीं कोई इतनी सी भी बात कोई बरोध नहीं कोई कोई कहीं से भी कहानी कहानी नहीं सफ बढ़ीजा इंडियन पुलीस, दोईडा की पुलीस को मैं सलाम करते हूं, बहुत अच्छी हैं. कि पूछता सर, हरो इस हाई इस वक्त हमारे साथ है, जिनने देखने के लिए काउं के लोग सुबह से शांत भीड़ लगाकर उनके धर के अंदर आ जाते हैं, वहीं आप तस्विरों को देखी कि यहां पर लोगों की भीड़ हर वक्त मौझूद रहती है, लोग यहां पर इसल तो पाक्स्तान और हिंदुस्तान आपको था नजरा आए? हें फ़रकी है था थोड़ा हिए तो तो थोड़ा ही था था कि तुच्छा निए थे था होड़ा था निए था है इसके बाद आपको साथ लेकरे चोड़ा को पाकिस्तान में अगर इस तरह से सचिन वहां पर आते हैं और सचिन वहां पर पकटती तो क्या इस तरह से खाला तो इनको बना थिया पुला रहती है यह झाला रहती हैं जब तक मैं जिन्दा होती है तो इनको बहुत है अगर यह किसी कार मैं इनको बुला रहे हैं यह रहे हैं कि यहां ने कि वाद किया तो यह जब साथ हुआ पर आहे हैं और हिंदुसाल में और सचिन के घर में रह रहा हैं तो क्या आपका पाकिसान्था रखता है किसी ज़िश्थदार से पोन पर संपत हुआ क्या उन्होंने कुछ कहा अपके मेरा सब पर कॉंटेक्ट तो नहीं हुआ, अब बेग इसी वाली कल आयते हैं, कि आपके बेहन को तुँए है, तो मैं थोड़ा एमोशनल भी हो गए, कि बेहन में वी साल तुँए है, तो आपनी पॉल्मी के बेहन को, क्यों, मैं नहीं करना जाती हूँ, इमेर से बात करूगी मैं दुख होगा, तो इसे अच्छे में खुश रहे हूँ, इसके बाद आप क्या सूदे हैं, मुश्किल तो है, बहुत जादा सर, इहां के बड़े-बड़े लोग आके हमें ओफर कर रहे हैं, कि हम आपको काम देंगे, कोई भी काम होँ, हमें आप कॉल करना, कॉंटेक्ट नंबर दे रहे हैं, I think कि हो जाएगा, क्योंकि इंडिया साथ दे रहा है, तो हो जाएगा, मुझे लगता है, कि मेरे बच्चों का फ्यूचर अच्छा होगा है, आपको पर कही तरह के आरोप शुरुवाती दोर में लगे थे कि सचिन और आपकी जो दोस्ती हुई वो पब पती के साथ किस तरह कर दो अच्छा नहीं था सर, वो बहुत बरे तरीके से, तो बहुत डिस्टरब रहती थे, इनको भी पता है, इनको बताती तियार ऐसे करते हैं वो, दुख भी होता था, तो मैं खुश नहीं थी, कोई कारण नहीं था उनके साथ जीने का या रहने का, पहले कारण था मेरे पापा, वो बहुत अच्छे थे, तो उनके कारण में जैसे पर रहती रह रही था, उनके खतम होने के बाद कोई किसी को नहीं पूछता सर, हर कोई अपनी जिन्दगी में रहता है, अपना खाता है, अपनी जिन्दगी में हर कोई मौच करता है, कोई कि कोई किसी को पूछेगा नहीं कि तुम दुखी हो या खोश हो तो मेरा ही जीवन जंड था तब वहीं पे गर में रहती मेरे बच्चों का और मेरा ही था तो मुझे यहां इनके साथ रहना अच्छा लगा मैंने इनको कहा कि मैं आओंगे तुम्हारे पास मेरा पीछे कुछ नह संदुन हैं तुम्हारे था हैं और पाकिस्तान से आई इंडिमा है अभर आपकी पतैं हो गही है तो पास की लोगों की भीड़े दो जाना होती है अब कैसे मैनेज कर रहा हूं क्योंकि चार बच्चों का भी आपको वोश्य देगी तर वो तो हो जाया सब कोई भू का नहीं सोता कि मैं को को सिस करूंगा जितना यानि कि बच्चों को अच्छा स्कूल में पढ़ांगे अच्छी डिए चिशेट कराएं है तो अभी आपको जो अभी भी आप उनके रिटार पर है बिल्कुल है पराइटिंगा उनको पता होगा कैसा कुछ नहीं है क्योंकि अब भी कर रहे हैं जो सब सिर्फ कहरें बड़े जैंसी जासूस हैं कुछ भी हैं मेरे जात्यूस तो मुझे यकी कि अप्राइब आपने नहीं तो कुछ होगा कहते हैं, मैं यह महबत में आई थी, ऐसा कुछ भी नहीं था, अगर मैं फिरोड होती हैं, गलत होती हैं, तो इनके कोई दोश्णा होती है, और जो भी बेकराउंड में मुझसे मेरे पूरे खांदान का, जैसे मेरे मामा के पापा पूरे खांदान का, पत्नियों का, उनके बच्चों का, जो जो वता सारा मुसे पूछा, मैं से तीन दिन रेगुलर सुगे थे शाम तक, अलग-अलग लोग आते थे, पूरे बुक भर के जाते थे, लिख लिखके, तो ऐसा मुझे नहीं लगता कि मैंने कोई जूट बोला ह कि हमारे प्यार, योगी राजवा आप आया है, जानते हैं योगी अधितना आख, जानते हूँ, कैसे जानते हूँ, यह नहीं नहीं बताया, न्यूज फ्यूज में मा थोड़ा, बहुत ज्यादा मतलब नहीं, कभी देखा भी नहीं है, सर, अगि थोड़ा बहुत जानती और इसी कारणी मतलब हम वकील के पास गयते हैं आब अफने हम छुपके रह रहे थे हैं हम रह रहे थे सा हम बस्तान की पुलीस अगर सीफ्टी नहीं हम ने कहा था कि सची पाकिस्तान चले एक होते हों और पाकिस्तान की पुलिस में आपको क्या फार्क नहीं गई कभी ऐसा पुलिस को पिलू से देखा नहीं पर इंडिया में पहली बार यह जेल देखे पर यहां की प्लीस बहुत अच्छी इंडियन पुलिस नोईडा की पुलिस को मैं सलाम करते हूं बहुत अच्छी है हमें ब बहुत बुरे तरी कि इस तरह है कि को उनका मज़र फरस्ता उनकी जूटी थी उनके वाद जब उनको बिलीव होने लगा कि हां मैं इंद लवर प्यार में आई हूं तो फिर उनको यकीन होने लगा तो फिर रिस्पेक्ट करें हमारी सचिन की घर के अंदर आप बहू बनके रह हुआ हुआ